टीवी के मोस्ट पॉपुलर शो, बिग बॉस सत्रह में अब बस कुछ ही कंटेस्टेंट्स पचे हैं। शो बस अपने फिनाले के दो हफ़ते दूर हैं। ऐसे में हर कोई जीतने के लिए अपनी गेम को स्ट्रॉन करता नजर आ रहा है। इस हफ़ते मीट भी के विक्षन में समर्ट जुरेल उर्फ चिंटु शो से बाहर हो गए हैं। वहीं आज शो में नॉमिनेशन टास्क होने जा रहा है। इस टास्क में कंटेस्टेंट्स एक दुसरे को ही जम कर टॉर्चर करने वाले हैं। शो के सामने आए प्रोमो में देखने को मिला है कि इस बार नॉमिनेशन टास्क दो टीमों के बीच में होगा। टीम में मुनवर, अभिशेक, मननारा और अरुन हैं। तो वहीं टीम भी में अनकिता, विक्की, आईशा और ईशा हैं। वीडियो में बिग बॉस कहते सुनाई दे रहे हैं कि आज नॉमिनेशन दो दो टीम्स का खेल होगा। इसके बाद अभिशेक, मननारा और मुवर एक बटनके को पकड़े खड़े दिखते हैं। सामने वाली टीम उन पर टॉर्चर करती नजर आ रही है। एक तरफ अभिशेक के चहरे पर वैक्स किया जा रहा है तो वही मननारा के चहरे पर लाल मिर्ची डाली जा रही है। इस दोरान ये तीनों चिलाते भी नजर आ रहे हैं। इस बीच आईशा मननारा से कहती सुनाई दे रही है कि आपसे नहीं हो रहा तो आप छोड़ दीजिये। दूसरी तरफ मननारा पर इतना टॉर्चर होते देख मुनवर उन्हें स्ट्रॉन रहने के लिए कहते सुनाई दे रहे हैं। बतादे की इस टॉर्चर टास्क में जो भी टीम जीतेगी वो पूरी टीम इस हफते नॉमिनेशन से सेफ हो जाएगी। बहीं हारने वाली पूरी टीम को हफते भर के लिए नॉमिनेट कर दिया जाएगा। बतादे की शो में पहले भी ऐसा नॉमिनेशन टास्क हुआ है जिसमें कंटेस्टन्ट को इस तरह एक टोचा का सामना करना पड़ा है। सलमान खान के शो बिग बॉस सतरह के घर के अंदर बसा बाट कंटेस्टन्ट बचे हुए हैं, जिसमें मुनवर फारुकी, अंकिता लोखंडे, विक्की जैन, ईशा मालविया, अभिशेक कुमार, अरुन माशिक्टी, मनारा चोपड़ा और आईशा खान शामिल हैं। बिग बॉस सतरह अपने तीसरे महीने में कदम रख चुका है। हाला कि खुद सलमान खान ने एक एपिसोड में ये कन्फर्म कर दिया है कि इस शो का ग्रेंट फिनाले जनवरी के अंतियानी की 28 जनवरी 2024 को होगा।